नमस्कार, Aaryaa News देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। Uttarakhand बुलेटिन की शुरुआत करेंगे बड़ी खबरों के साथ। सरकारी अस्पतालों में मरीजों को बेहतर स्वास्थ्य सेवाएं उपलब्ध कराने के लिए अब प्रत्येक जिला स्तर पर नोडल अधिकारी नामित किए जाएंगे। बताया जा रहा है कि CM Dhami ने एक बड़ा ऐलान किया है। उन्होंने कहा कि अब राज्य के भौगोलिक परिस्थितियों के अनुकूल आम लोगों को बेहतर सुविधाएं उपलब्ध कराने और जन कल्याणकारी योजनाओं का लाभ सुनिश्चित करने के साथ साथ योजनाओं का प्रभावी क्रियान्वयन के लिए सरकार प्रयासरत है। राज्य की परिस्थिति के अनुकूल अब लोगों को बेहतर सुविधाएं उपलब्ध करवाई जाएंगी और इसी के लिए कार्य योजना तैयार की जा रही है। साथ ही साथ उन्होंने कहा है कि राज्य स्तर पर कमेटी गठित करने के निर्देश दिए गए हैं। और इस बीच आपको ये भी बता दें कि CM आवास पर स्थित कैंप कार्यालय में मुख्यमंत्री से हरियाणा गवर्नेंस रिफॉर्म अथॉरिटी के चेयरमैन डॉक्टर प्रमोद कुमार ने मुलाकात की। उन्होंने मुख्यमंत्री को हरियाणा सरकार की ओर से राज्य में जन सुविधाओं के विकास, सेवाओं को तत्काल आम लोगों तक पहुंचाने और जन शिकायतों का निपटारा करने के लिए किए जा रहे प्रयासों की जानकारी दी है। मुख्यमंत्री ने कहा कि Uttarakhand राज्य के भौगोलिक परिस्थितियों के अनुकूल आम लोगों को बेहतर सुविधाएं जो हैं उपलब्ध कराने का और जन कल्याणकारी योजनाओं का लाभ सुनिश्चित करने के साथ साथ योजनाओं का प्रभावी क्रियान्वयन करने के लिए प्रयासरत है। और इस बीच मुख्यमंत्री Pushakar Singh Dhami ने देहरादून में वर्चुअल माध्यम से बीज बम अभियान सप्ताह का शुभारंभ किया है। इस बीच उन्होंने समस्त जनपद के जिलाधिकारी, जनपद स्तरीय अधिकारी और महिला समूह समेत जनप्रतिनिधियों के साथ और स्कूली बच्चों को अलग अलग स्थानों में प्रतिभाग किया। साथ ही साथ आपको बता दें कि मुख्य विकास अधिकारी प्रशांत कुमार आर्य ने देहरादून में प्रतिभाग कर बीज बम की जानकारी दी है। उन्होंने मुख्यमंत्री को अवगत कराया है कि कई महिला समूहों को इस अभियान में जोड़ा गया है। साथ ही ये भी कहा गया कि बीज बमों को बनाकर विभिन्न स्थानों में फेंका गया है, इसका बेहतर परिणाम देखने को मिला है। साथ ही साथ ये भी कहा गया कि अगर केंद्र और राज्य सरकार इस अभियान को बड़े पैमाने पर शुरू करती है तो इसके और बेहतर परिणाम मिल सकते हैं। इस कार्यक्रम के तहत विकास भवन सभागार में जिलाधिकारी डॉक्टर विजय कुमार जोगदंडे ने उपस्थित सभी लोगों को बीज बम के बारे में विस्तृत जानकारी दी है। जिलाधिकारी ने कहा है कि कार्यक्रम का उद्देश्य प्रभावित हो रही जैव विविधताओं को संरक्षित करना और वन्य जीवों का खाद्य श्रृंखला को पुनर्जीवित कर वन्य जीव मानव संघर्ष में कमी लाना है। इससे मिट्टी और गोबर को पानी के साथ मिलाकर एक गोला बनाया जाता है, जहां स्थानीय जलवायु और मौसम के अनुसार उस गोले में कुछ बीज डाल दिए जाते हैं। तो वहीं जिला विकास अधिकारी पुष्पेंद्र सिंह चौहान ने समस्त लोगों से ये अपील करते हुए कहा कि बीज बम का उपयोग अवश्य करें।
बढ़ते अगली खबर की ओर, मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने यहां एक भाषण देते हुए कहा है कि कांवड़ियों पर अब हेलीकॉप्टर से इस बार पुष्प वर्षा कर उनका स्वागत किया जाएगा। दरअसल कोरोना काल के दो साल बाद चौदह जुलाई से शुरू होने वाली कांवड़ यात्रा बेहद ही महत्वपूर्ण है। यात्रा में चार करोड़ से अधिक कांवड़ियों के आने की संभावना जताई जा रही है और शासन प्रशासन की ओर से इसी हिसाब से तैयारियां भी की जा रही हैं। कहा गया है कि कांवड़ियों को किसी तरह की असुविधा नहीं होने दी जाएगी और मुख्यमंत्री धामी ने सी सी आर भवन में सभागार में तमाम कांवड़ तैयारियों की समीक्षा भी की। उन्होंने पुलिस प्रशासन और अन्य विभागों के अधिकारियों के साथ साथ कांवड़ तैयारियों को लेकर प्रगति रिपोर्ट मांगी है। कहा गया है कि सभी विभाग आपसी समन्वय के साथ यात्रा तैयारियों को पूरा करें और इसमें किसी भी तरह की लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। मुख्यमंत्री ने यह भी कहा कि इस साल चार करोड़ से अधिक कांवड़ियों के आने की संभावना है। यात्रियों को कोई भी असुविधा ना हो इसकी भी पूरी तैयारी करने के लिए कहा गया। यात्रियों की शुरुआत जो होगी वो शुरुआती दलों का हेलीकॉप्टर से पुष्प वर्षा करते हुए स्वागत किया जाएगा। साथ ही साथ उनके स्वागत और यात्रा सुविधा में कोई कमी नहीं आने दी जाएगी। इस बैठक के बाद पत्रकारों से भी बातचीत की गई और इस दौरान मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने कहा है कि कांवड़ यात्रा देवभूमि के लिए बेहद महत्वपूर्ण है। और उत्तरकाशी जिले के नौगांव ब्लॉक में थली गांव से साड़ा तोक में कमल नदी के बीच तेज बहाव के दौरान गांव के पचपन साल के केदार सिंह राणा बह गए हैं। बताया जा रहा है कि ग्रामीण सुबह से ही उनकी खोज कर रहे थे। एस डी आर एफ ने रेस्क्यू भी किया और ये शुरुआत की गई, लेकिन खोजबीन में जुटे कुछ ग्रामीणों को घटनास्थल से पांच किलोमीटर की दूरी पर केदार सिंह का शव दिखाई दिया है। दरअसल आपको बता दें कि शनिवार सुबह ही केदार सिंह मवेशियों के लिए चारा पत्ती लेने गए थे और इसी दौरान अचानक उफान पर आई कमल नदी के तेज बहाव में वो बह गए। ग्रामीण सुबह से ही केदार सिंह को ढूंढ रहे थे, लेकिन उनका कोई पता नहीं चल सका। इस बीच खबर आई कि केदार सिंह की घटनास्थल से कुछ दूरी पर दरांती और रस्सी बरामद हुई है। इसी के आधार पर बहने की संभावना जताई गई। तो वहीं आपको बता दें कि एस डी आर एफ की टीम ने भी मौके पर पहुंचकर रेस्क्यू शुरू किया, लेकिन इस बीच खोजबीन में जुटे कुछ ग्रामीणों को घटनास्थल से पांच किलोमीटर की दूरी पर केदार सिंह का शव दिखा।
इसी बीच उसके बाद एस डी आर एफ ने रेस्क्यू बंद कर दिया और शव की पहचान कर हाथ पर नाम लिखे होने से हुई और उसके बाद ये शव परिजनों को सुपुर्द कर दिया गया।